नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग जिक्र करने वाले हैं क्रिस्टली और अक्रिस्टली ठोस के बारे में। मित्रों, यहाँ पर सबसे पहले हम लोग क्रिस्टली ठोस के बारे में जानेंगे, क्रिस्टलाइन सॉलिड के बारे में। और आप जानते हैं त्रैमासिक का जो Mp Board एग्जाम है और उसमें ऐसे प्रश्न बहुत ही ज़्यादा पूछे जाते हैं। मित्रों, ये क्रिस्टली ठोस क्या है? अगर बात करें क्रिस्टलाइन सॉलिड के बारे में, तो कहा जाता है वे ठोस पदार्थ जिनके अवायवीय कण यानी परमाणु अणु आयन त्रिविम में एक निश्चित ज्यामिति में व्यवस्थित होते हैं, क्रिस्टली ठोस कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं मित्रों? क्रिस्टली ठोस। हमने कहा वे ठोस पदार्थ जिनके अवायवीय कण यानी परमाणु अणु आयन त्रिविम में एक निश्चित ज्यामिति में व्यवस्थित होते हैं, क्रिस्टली ठोस कहलाते हैं। अब मित्रों, यहाँ पर इनके एक एक गुणों के बारे में हम लोग अध्ययन करते हैं, इनका क्या क्या प्रॉपर्टीज होता है। तो यहाँ पर पहले पॉइंट की बात करें तो इनमें अवयवी कण जो होते हैं वो दीर्घ परासी व्यवस्था में अरेंजमेंट होते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं मित्रों, जो तार होते हैं वो लोहे के बने होते हैं, वो दीर्घ परासी व्यवस्था में अरेंजमेंट होते हैं। यहाँ पे दूसरी बात क्या है, क्रिस्टली ठोस ही वास्तविक ठोस होते हैं। ये सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर है मित्रों, ये रियल सॉलिड होते हैं, राइट। चलिए यहाँ पर फोर्थ पॉइंट के बारे में हम लोग जिक्र करते हैं। फोर्थ पॉइंट कहता है यह विषम दैशिक प्रकृति के होते हैं। मित्रों कैसे होते हैं ये? विषम दैशिक प्रकृति के होते हैं, राइट। इनके गलनांक, जो गलनांक होते हैं वो काफ़ी निश्चित होते हैं। मित्रों ये चीज़ें आपको ध्यान में रखना है। इनके जो क्रिस्टलाइन सॉलिड होते हैं इनके गलनांक बिल्कुल एकदम निश्चित होते हैं, ये जल्दी परिवर्तित नहीं होते। अच्छा, और यहाँ पर ये पॉइंट हम लोग देखना है। यहाँ पर ये पॉइंट देखिए क्या कहता है, अगर मित्रों इन्हें तेज़ धार वाले हथियार से कट किया जाए तो इनकी जो प्राप्त नई जनित सतहें होती हैं वो चिकनी और सपाट होती हैं। क्या होती है मित्रों? चिकनी और सपाट होती हैं, राइट। तो इस प्रकार से हम लोग क्रिस्टली ठोस के बारे में जान पाएँ। ऐसे एक एक नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे त्रैमासिक बोर्ड एग्जाम में। और यदि आप चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।